आरक्षक भर्ती परीक्षा को क्लीन चिट मिल गई है। मैप आईटी ने गृह विभाग को जांच रिपोर्ट सौंप दी और पास करने के बाद अयोग्य बताने वाली शिकायत को झूठी करार दिया है। इस रिपोर्ट में यह कहा गया है कि योग्य और अयोग्य के आधार पर परीक्षा परिणाम जारी हुआ है। रिपोर्ट के बाद जल्द ही फिजिकल टेस्ट की प्रक्रिया शुरू की जा सकती है। पहले चरण में बताए नहीं गए थे मेरिट लिस्ट के अंक कितने थे, वो ये बताए नहीं गए थे और अंक बताने से फिजिकल टेस्ट प्रभावित होने की संभावना रहती है और इसी के चलते अंक जग जाहिर नहीं किए गए थे। 2016 और 2017 की परीक्षा में भी कट ऑफ मार्क्स घोषित नहीं हुए थे। रिक्त पदों के मुकाबले पांच गुना अभ्यर्थियों का रिजल्ट घोषित हुआ है। पहले चरण में तीस हजार अभ्यर्थी पात्र घोषित हुए हैं। तो ये रिपोर्ट अब मैप आईडी ने गृह विभाग को सौंप दी है। आपको बता दें कि यह पूरा मामला पुलिस आरक्षक भर्ती का है, जिसमें जिसके रिजल्ट में घोटाले की बात कही गई थी, गड़बड़ी की बात कही गई थी। तो ज्यादा जानकारी के साथ जी मीडिया संवाददाता आकाश हमारे साथ जुड़ गए हैं। आकाश, बड़ी बात है ये क्योंकि जिस तरीके से गंभीर आरोप अभ्यर्थियों की तरफ से लगाए जा रहे थे, रिजल्ट की कॉपी भी दिखाई जा रही थी कि किस तरीके से पास और शाम तक अयोग्य बता दिया गया है। इसके बाद अब मैप आईटी की जो रिपोर्ट आई है उसमें क्लीन चिट मिल गई है पूरी तरीके से।
देखिए, मध्य प्रदेश पुलिस आरक्षक भर्ती परीक्षा 2020 का यह पूरा मामला है, जो जो परीक्षा 2022 में आयोजित हुई थी। परीक्षा के बाद छात्रों ने कई तरह के आरोप रिजल्ट को लेकर लगाए थे, लेकिन गृह मंत्री ने इसे कूट रचित करार दिया था और मैप आईटी को जांच के निर्देश दिए थे कि मैप आईटी की सहायता से जांच किया जाएगी। ये जांच रिपोर्ट अब गृह विभाग को सौंपी जा चुकी है और पूरी तरह से क्लीन चिट मिली है, यानी कि परीक्षाएं निरस्त नहीं होंगी, इसकी पूरी संभावनाएं खत्म हो गई हैं। पीबी ने स्पष्ट रूप से जो पहले सफाई दी थी, लगभग वही बातें इस रिपोर्ट में हैं जो मैप आईटी की जांच में सामने आई है। देखिए, 6000 पदों के विरुद्ध 5 गुना अभ्यर्थियों का चयन किया गया था, करीब 30,000 अभ्यर्थियों का चयन हुआ है। कट ऑफ जारी करने की बात लगातार अभ्यर्थियों की ओर से की जा रही थी, लेकिन ये स्पष्ट तौर पर कहा गया है कि 2016 और 17 की जो परीक्षाएं थी उस दौरान भी कट ऑफ नहीं दिया गया था, क्योंकि पहले चरण के परिणाम में कट ऑफ।